वो एक खूबसूरत गांव था। उस गांव में किशोर और शारदा ये पति पत्नी रहते थे। उनके दो बच्चे थे, रम्या और बालू। सुखी खुशहाल परिवार था उनका। किशोर हर रोज सुबह खेतों में जाकर काम करता था। शारदा घर के काम संभालती थी। शाम को घर लौटने के बाद किशोर अपने दोनों बच्चों के साथ खेलता था। बच्चों को लाड़ प्यार से संभालता था। यूं खुशी खुशी जीवन व्यतीत कर रहे थे वो। एक दिन किशोर पत्नी से कहता है, शारदा, यहाँ खेती में कोई खास काम नहीं है, शहर में काम है बहुत सारा। शंकर ने फोन किया था, वो बता रहा था। मैं सोच रहा हूँ एक महीना शहर जाकर कुछ पैसे जोड़कर वापस आता हूँ। तुम यहाँ अपना और बच्चों का ख्याल रखना, किसी चीज की जरूरत हो तो फोन कर देना। सोचता हूँ कल सुबह ही चला जाऊं। किशोर कहता है। ठीक है जी, शारदा कहती है। वो दिन बीत जाता है। अगले दिन सुबह उसका दोस्त आकर, किशोर, अरे ओ किशोर, तैयार हुए कि नहीं, यूं पुकारता है। किशोर शहर जाने की तैयारी कर रहा था। शारदा जाकर दरवाजा खोलती है। सामने रवि खड़ा था। अंदर आइए भैया, शारदा कहती है। रवि अंदर आकर बैठ जाता है। किशोर अपनी बैग उठाकर जाने लगता है। अपना ध्यान रखिएगा। हाँ, तुम भी अपना और बच्चों का ध्यान रखो। यूं कहकर किशोर रवि के साथ चला जाता है। शारदा घर के काम करने लगती है। दिन चढ़ रहा था। बच्चों की नींद खुल जाती है। रम्या अपनी माँ से, माँ, बाबा कहाँ है? सुबह सुबह कहाँ चले गए? बालू तो घर पर ही है, उसे घुमाने नहीं ले गए। उस पर शारदा, रम्या, बाबा शहर गए हैं तुम्हारे काम करने, एक महीने बाद आएंगे, तब तुम्हारे लिए खिलौने लेकर आएंगे। ये सुनते ही रम्या मायूस हो जाती है। लेकिन हमें बिना बताए क्यों चले गए बाबा? मुझे अभी बाबा के पास जाना है, बाबा चाहिए। देखो, तुम यूं जिद करती हो ना, इसीलिए तुम्हें बिना बताए चले गए बाबा। आ जाएंगे एक महीने में। शारदा उन्हें समझाती है, पर वो दोनों बच्चे, बाबा चाहिए, ओ, बाबा चाहिए, यूं रोए जा रहे थे। काफी मुश्किल से शारदा उन्हें समझाकर स्कूल भेजती है। यूं ही कुछ दिन बीत जाते हैं। एक दिन टीवी पर ब्रेकिंग न्यूज दिखा रहे थे। शहर में तेजी से फैल रही है अनजान बीमारी, लोग इस संक्रमण से मर रहे हैं।
ऑक्सीजन की कमी के कारण अस्पतालों में मरीजों की भीड़ है। सरकार ने लॉकडाउन की घोषणा कर दी है। रात के समय कर्फ्यू लगा दिया जाएगा। जरूरत की चीजें खरीदने के लिए थोड़ी समय की मोहलत दी जाएगी। हाँ, पर घर से बाहर निकलने पर मास्क पहनना अनिवार्य है। सैनिटाइजर का इस्तेमाल जरूरी है। सोशल डिस्टेंसिंग का पालन सभी को करना होगा। समाचार में ये सब एहतियात बरतने की सलाह दी जा रही थी। वो सुनते ही शारदा किशोर को फोन करती है। सुनिए, आप ठीक तो है ना? ये टीवी में क्या बता रहे हैं किसी अनजान बीमारी के बारे में? कल से लॉकडाउन भी होने वाला है, आप घर क्यों नहीं आ जाते? शारदा पूछती है। उस पर किशोर, हाँ हाँ मैं ठीक हूँ और यहाँ काम भी खत्म हो गया है, आज रात को ही निकल जाऊंगा, कल सुबह तक मैं पहुंच जाऊंगा शारदा, किशोर कहता है। शारदा ठीक है कहकर फोन काट देती है। अगले दिन सुबह किशोर घर लौट आता है। रम्या और बालू बाबा को देख बहुत खुश हो जाते हैं। शारदा भी पति को सलामत देख राहत की सांस लेती है। उस दिन उनके गांव में भी प्रचार किया जाता है। इस नई बीमारी के कारण कोई घर से नहीं निकलेगा, वरना ये बीमारी फैलने का धोखा है। किशोर और उसका परिवार घर पर ही था। पंद्रह दिन बीत जाते हैं। किशोर की तबीयत खराब हो जाती है। वो बिस्तर पर लेटा खांस रहा था। <coughs> हाय राम, यह कैसी खांसी है, मेरे फेफड़े तो खींचे जा रहे हैं, बदन दर्द से टूट रहा है। शारदा, <laughs> शारदा, यहाँ आओ जरा, मेरे पैर दबा दो। किशोर यूं बुला रहा था। दो दिन बीत जाते हैं। किशोर को तेज बुखार आ जाता है, सांस लेने में दिक्कत होती है। शारदा, शारदा, मेरे गले में बहुत दर्द है, मेरी सांसें फूल रही है, किशोर कह रहा था। शारदा को चिंता होने लगती है। वो बच्चों को घर पर ही छोड़ किशोर को अस्पताल ले जाती है। डॉक्टर कहती है, ये नई बीमारी के लक्षण है, इन्हें एडमिट करना होगा। किशोर को अस्पताल में भर्ती कर देती है शारदा। वो भी उसके साथ ही रहती है। किशोर की हालत बहुत गंभीर थी। वो मौत को करीब से देख रहा था। शारदा से कहने लगा, शारदा, मैं जा रहा हूं, अब मैं नहीं बच पाऊंगा। बच्चों को संभालना, खुद का ख्याल रखना। हाँ हाँ, किशोर यूं रोते हुए कह रहा था। शारदा भी जोर जोर से रोते हुए किशोर से कहती है, ऐसा मत कहिए, आपको कुछ नहीं होगा। डॉक्टर, डॉक्टर यहाँ आइए ना, डॉक्टर। वो डॉक्टर को बुला रही थी, पर उतने में किशोर की जान चली जाती है। हे भगवान, रम्या के बाबा, आप मुझे अकेला छोड़कर चले गए।
अब मैं उसे क्या जवाब दूं? हे राम, मैं बच्चों को क्या बताऊं? मैं भी जीकर क्या करूं? शारदा यूं जोर जोर से छाती पीट कर रो रही थी। अरे संभालिए खुद को, यह अस्पताल है, आप बाहर जाइए, हमें इनका शव ले जाना होगा, डॉक्टर आकर कहती है। आप इन्हें कहाँ ले जाएंगी? मुझे घर ले जाकर इन, इनका अंतिम संस्कार करना है। नहीं नहीं, आप इन्हें कहीं नहीं ले जा सकती, ये बीमारी संक्रमण से फैलती है, आप बाहर जाइए। ये सुनकर शारदा और जोर से रोने लगती है। हाय राम, मेरे बच्चों को आखिरी बार अपने पिता को देखने का मौका भी नहीं मिलेगा। शारदा व्यथित हो जाती है। कुछ देर बाद डॉक्टर शारदा की भी टेस्ट कराते हैं। फिर डॉक्टर उसके पास आकर, आप घर जा सकती है, आपको उस बीमारी का संक्रमण नहीं हुआ है, पर ध्यान रखिएगा, रोग प्रतिकारक शक्ति बढ़ाने वाला पोषक आहार लीजिए और हाँ, कोई भी लक्षण दिखाई दे तो तुरंत अस्पताल आ जाइएगा, डॉक्टर कहती है। शारदा ठीक है कहकर व्यथित होकर घर चली जाती है। बच्चे माँ को देख, माँ बाबा कहाँ है, कैसे है वो वो नहीं आए तुम्हारे साथ, बताओ ना माँ। रम्या, तुम्हारे बाबा हमें छोड़कर चले गए बेटा। बाबा बाबा, आप हमें छोड़कर कहाँ चले गए बाबा, बाबा। रम्या और बालू यूं रोए जा रहे थे। खुशहाल परिवार में मातम छा गया था। कुछ दिन बीत जाते हैं। शारदा बच्चों को संभाल रही थी, खुद को भी संभाल रही थी। कोई उनका हाल पूछने तक नहीं आया, सारे डर रहे थे। कुछ दिन बाद शारदा को भी उस बीमारी का संक्रमण हो जाता है। उसे बुखार आता है। बच्चे व्यथित हो जाते हैं। माँ, तुम्हें कहाँ ले जा रहे हैं? क्या तुम भी हमें छोड़ के चली जाओगी? बच्चे रोते हुए पूछते हैं। शारदा बेचारी असहाय थी, वो कुछ कह नहीं पाई। शारदा अस्पताल में बीमारी से जूझ रही थी, पर उसे बच्चों की ही फिक्र लगी थी। हे भगवान, मुझे बचा लो, वरना मेरे बच्चे अनाथ हो जाएंगे। मैं क्या करूं? मुझ पर दया करो भगवान, मेरे बच्चों के लिए मुझ पर दया करो। वो यूं रोए जा रही थी, पर अफसोस कुछ दिन बाद शारदा भी मर जाती है। बच्चों की हालत काफी दयनीय थी। उनका हाल पूछने वाला कोई नहीं था। भूखे प्यासे बच्चे माँ बाप को खोने के सदमे में बेहाल थे। बालू एक दिन अपनी दीदी से, दीदी, माँ भी हमें छोड़कर चली गई।
नहीं बालू, माँ को कुछ नहीं होगा, हमारे लिए वो जरूर वापस आएगी। दीदी, मुझे बहुत भूख लगी है। रुको बालू, मैं बड़ी माँ के घर से खाना लेकर आती हूँ, तुम यहीं रुको। रम्या उसकी बड़ी माँ के पास जाकर दरवाजा खटखटाती है। बड़ी माँ, बड़ी माँ, दरवाजा खोलो बड़ी माँ। उसकी बड़ी माँ रम्या की आवाज सुनकर कहती है, अरे तुम क्यों आई हो यहाँ? क्या हमें भी उस बीमारी का शिकार बनाना है? चले जाओ यहाँ से, जाओ यहाँ से। रम्या रोते हुए, बड़ी माँ, बालू को भूख लगी है, थोड़ा खाना दे दो बड़ी माँ। अरे बताया ना तुम्हें, खाना नहीं है, कुछ नहीं, जाओ यहाँ से। ये सुनकर रम्या व्यथित होकर दूसरे घर चली जाती है। पर सब लोग उन्हें अजीब तरीके से देख रहे थे, कोई उनकी मदद नहीं करता। वो रोते हुए घर चली जाती है। किसी ने खाना नहीं दिया बालू, अब हम क्या करें? वो दोनों एक दूसरे को पकड़कर रोने लगते हैं। दोनों बहुत भूखे थे। मेडिकल शॉप पर जाकर रम्या पूछती है, अंकल, भूख ना लगे ऐसी कोई दवाई है आपके पास? हमें दीजिए ना। तब वहां खड़ी डॉक्टर उनकी तरफ देख, कौन हो बेटा तुम, यूं क्यों पूछ रही हो? उन्हें पूछती है। हमारे बाबा मर गए हैं, हमारी माँ अस्पताल में है, खाना खाए बहुत दिन हो गए, हमें बहुत भूख लगी है, पर किसी ने हमें खाना नहीं दिया। कोई रिश्तेदार, पड़ोसी, किसी ने हमारी मदद नहीं की। सब हमें दूर जाने को कह रहे हैं। रम्या रोते हुए कहती है। डॉक्टर को समझ आता है कि ये किशोर और शारदा के बच्चे हैं दोनों। डॉक्टर उन्हें लेकर गांव में जाती है। सारे बाहर आओ जरा, एक बात करनी है आप सबसे। मैं एक डॉक्टर हूं, डॉक्टर कहती है। सब लोग घर से बाहर आकर खड़े हो जाते हैं। कैसे लोग हैं आप, इंसानियत भूल गए हैं क्या? ये दो मासूम बच्चे अपने माँ बाबा को खो चुके हैं, उनकी मदद करने के बजाय आप उन्हें दूर धकेल रहे हैं। उन्हें खाना खिलाने में क्या प्रॉब्लम है? आपको डर लगता है कि आप भी उस बीमारी का शिकार हो जाएंगे? तो हम जैसे डॉक्टर, नर्स, सारे लोग चौबीसों घंटे उन मरीजों की सेवा करते हैं, उनके बीच रहते हैं। क्या हमें डर नहीं लगता? अगर हम भी डरकर आपकी तरह घर में बैठ जाएंगे ना, तो आपका क्या होगा? कौन करेगा आपकी मदद? कौन करेगा आपकी सेवा? कहां गई आपकी मानवता?
डॉक्टर गुस्से से पूछती है, इन बच्चों को देख आपको जरा सी भी दया नहीं आती? जरूरतमंद लोगों की मदद करने में ही भगवान की सेवा है। बच्चे, बूढ़े या गरीब जो भी हो, उन्हें खाना खिलाइए, उनकी जरूरतें पूरी करने की कोशिश कीजिए। डर लगता है तो मास्क पहनिए, सैनिटाइजर का प्रयोग कीजिए, दूर रहकर ही सही पर उनकी मदद कीजिए, उनसे घृणा मत कीजिए, उन्हें यूं ठुकराइए मत। डॉक्टर सबको समझाती है। सारे लोग शर्मसार होकर सर झुका लेते हैं। मेहरबानी कीजिए, ऐसा मत कीजिए आप लोग। और उन दो बच्चों को डॉक्टर अपने साथ ले जाती है। आप सभी से भी यही निवेदन है, हालात अच्छे नहीं है, जरूरतमंद गरीब लोग दिखाई दे तो जरूर उनकी मदद कीजिएगा, उन्हें खाना खिलाइएगा, उनसे नफरत मत कीजिए, अगर कर सकते हैं तो मदद कीजिए।